नमस्कार दोस्तों मैं मोहित आपका बहुत बहुत स्वाथ करता हूँ आपके अपने चला इंट्या की बोहित में दोस्तों आइफोन यूज करते हैं कभी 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 स्लोर हो जाता है ऐसा इसलिए भी होता है कि आप इसमें सॉप्ट्यूर अपडेट करते रहते हैं अगर आप आपने पुराने आइफोन को यूज करना चाहते हैं 2016 में भी अच्छी तरह यूज करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप उसको ज्यादे अपडेट मत कीजिए कि अपडेट करने से उसकी जो रायम कैपेसिटी है और इसके जो स्पैक्स हैं उसके साफ से जो अपडेट आती है चाहें iOS 10 हो चाहें iOS 9 हो उसको जहलने लाएक नहीं हो पाती है तो पिसिकली वो जब लेक तो करेगा ही अगर आप उसको बार-बार मतलब अपडेट करते हैं तो नई चीजें जो भी आएंगी वो इतनी हैवी होती है एप्स जो गयरा वो उसको अपडेट करते ही आपको तो आप सालों तक उसको इसको इस्तेमाल करना चाहते हैं बिएर किसी लेगिंग के तो आप उसको अपडेट ज्यादे ना करें तो आज के टुटोरियल में मैं आप लोगों को यह बताऊंगा कि कैसे आप अपने आईबोन को फास्ट कर सकते हैं बेस चाहें वो पराना ही हो सबसे पहले मैं आपको यह बताता हूं सबसे पहले आप सेटिंग में जाएगे सेटिंग में सबसे जाए देखिए जो इसके एनिमेसंस है वो बहुत ज्यादे सलो हो जाते हैं जैसे मैं किलिक कर दिया थोड़ा गैप रहता है तो सबसे पहले हम आईपोन को अपने को सलो से बचाना है या इसको fast करना है तो हमको सबसे पहले इसके animations को बंद करना पड़ेगा इनिमिसेंस बंद करने के लिए हम general में जाएंगे general के बाद यहाँ पर आप एक option देखेंगे accessibility accessibility में नीचे जाएए यहाँ पर आपको एक option देखाई देगा reduce motion reduce motion को आप click कीजिए और इसको on कर दीजिए और basically आप इसको तरंद back आया यह कोई परिशानी नहीं back होने के बाद आप देखेंगे जैसे मैं इसको खोलता हूँ जो animation आथा वो अब गाय हो गया तो अब मेरा जो iPhone है बहुत fast देखने लगा है fast काम मी करने लगा है और हाँ इससे एक नई चीज़ और है जो इसकी बैटरी है वो भी लगबग इसकी 20% ज़्यादे चलेगी और बैटरी बचाने के लिए भी iPhone को smooth करने के लिए भी दूसरी ट्रिक यह भी है कि सबसे पहले आप जब animations को बंद कर दें जब आप animations को बंद कर दें तो यहाँ पर general में जाकर यहाँ पर background app repress और यहाँ से आप इसको off कर दें इससे क्या होगा जो आपकी background हो जतने भी आपकी process चल रही होगी वो बंद हो जाती है जैसे यहाँ फॉन को लॉक कर देंगे अंदर की जो process हैं वो बंद हो जाती है इसके आपकी जो बैटरी है वो लगवक दोग नहीं चल जाती है अगर आप phone को internet पर ज़्यादा यूज ना करें basically अगर आप रखना चाहते हैं कि उसको चलिए मैं travel कर रहा हूँ और बैटरी को कैसे बचाना है थोड़ा बहुत यूज कर रहा हूँ तो आप mobile data अपना बंद केर दीजिए इसके मरकत बाइफावी पर mobile data से कम बैटरी करच होती है mobile data पर बाइफाई से ज़्यादे बैटरी करच होती है तो आप setting में जाकर जो अपनी चनल में मैंने बताया accessibility से आप वो आपकी अंदर जो processing करती है वो ज्यादे processing नहीं करेंगी तो आज की tutorial में बस इतना ही उमीद करता हूँ आपको मेरी जो वीडियो या पसंदाई होगी तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मैं आपके लिए आगे अच्छी से अच्छी वीडियो बनाने के लिए तत पर रहूँगा तब तक के लिए नमस्कार जैन्द